हेलो गाइस, स्वागत है आपका डॉक्टर विनीता अरोड़ा की क्लास में। और जो हम सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं वो स्टैटिस्टिक्स के chapter measurement of central tendency के टॉपिक, जी हाँ, arithmetic mean in direct method की बात हम करेंगे। जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था कि एक एक फॉर्मूले को, एक एक मेथड को हम डिस्क्रिप्टिव वे में आपको बताएंगे। तो आज की क्लास शुरू करते हैं ऐसे ही Direct Method में Arithmatic Mean का कैलकुलेशन किस तरह से किया जाएगा इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन के साथ। तो गाइस शुरू करते हैं। Direct method in individual series. तो गाइस यदि इंडिविजुअल सीरीज में Direct Method को यूज में लेना है तो मैं कुछ स्टेप बाय स्टेप आपको कैलकुलेशन बताऊंगी। सबसे पहले आपको x values जितनी भी गिवन होंगी, इंडिविजुअल सीरीज के बारे में आप अच्छे से जानते हैं कि यहाँ पर केवल x values आपको गिवन होती है। ये x values को सभी को आपको टोटल कर लेना है और टोटल करने के बाद यानी सभी x1, x2, x3 जितनी भी वैल्यूज आपको गिवन है और ये टोटल करने के बाद कहलाएगा सिग्मा x। और इसके बाद फाइनली फॉर्मूला यूज करें और वो फॉर्मूला है x bar is equal to sigma x upon n। सबसे सिंपलेस्ट फार्मूला, सबसे सिंपलेस्ट, अ, तरीका Direct Method को यदि इंडिविजुअल सीरीज में कैलकुलेट किया जाए तो। तो देखते हैं किस तरह से इसका एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन किया जाता है। एक क्वेश्चन आपके सामने एक टेबल में 10 स्टूडेंट्स की हाइट्स का डेटा आपको गिवन है और आपको कैलकुलेट करना है Direct Method से Arithmatic Mean को। तो डेटा कुछ इस तरह से है, ए से लेकर जे नाम के स्टूडेंट्स हैं और हाइट्स आपको गिवन है। सीरीज को देखकर ही आपको पता चल रहा होगा कि एक इंडिविजुअल सीरीज है, क्योंकि इंडिविजुअल सीरीज वही होती है जिसमें केवल एक्स वैल्यूज गिवन है। तो एक्स वैल्यूज हमें यहाँ पर गिवन है, स्टूडेंट्स के नेम का डेटा हमें यहाँ पर कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रिक्वायर्ड नहीं है क्योंकि ये न्यूमेरिकल फॉर्मेट में भी नहीं है। सो गाइज चलते हैं यहाँ पर कैसे कैलकुलेशन किया जाएगा। तो देखिए जैसा कि मैंने कहा कि सारी वैल्यूज का टोटल कर लीजिए, तो यहाँ पर आपने सारी वैल्यूज 165 प्लस 180 प्लस 157 प्लस 162 प्लस 166, 164, 155, 153, 168 और 160 का टोटल किया तो अब हमारा सिग्मा एक्स बनता है 1630। अब सेकंड स्टेप पर चलते हैं, फॉर्मूला यूज कीजिए। फॉर्मूला है सिग्मा एक्स अपॉन एन, तो 1630 आपने यहाँ पर लिखा divided by number of students यहाँ पर कितने हैं, देखिए A B C D E F G H I J, total 10 number of students है। तो फाइनली हमारा जो आंसर रहेगा वो है 163 सेंटीमीटर। यानी यहाँ पर जितने भी 10 स्टूडेंट्स हैं, इन 10 स्टूडेंट्स की हाइट लगभग लगभग 163 सेंटीमीटर के आसपास है। तो गाइज ये है हमारा इंडिविजुअल सीरीज में Arithmatic Mean या एवरेज को कैलकुलेट करने का तरीका। आगे चलते हैं गाइज।
डिस्क्रीट सीरीज में Direct Method में किस तरह से Arithmatic Mean का कैलकुलेशन किया जाएगा ये हम देखते हैं। देखिए, डिस्क्रीट सीरीज में x values के साथ साथ उसकी फ्रिक्वेंसी भी होगी। तो यहाँ हम फ्रिक्वेंसी को क्या कहते हैं, यानी वो x value कितनी बार रिपीट हुई है। हिंदी में इसीलिए हम फ्रिक्वेंसी को बारंबारता कहते हैं। वो पर्टिकुलर x value कितनी बार सीरीज में आई है तो हम इसे फ्रिक्वेंसी कहते हैं। तो सबसे पहला काम आपको यदि Direct Method के हिसाब से डिस्क्रीट सीरीज में Arithmatic Mean कैलकुलेट करना है तो x और f को मल्टीप्लाई करना होगा। तो इस तरह से हमें मिलेगा fx का कॉलम और फाइनली इस fx के कॉलम की टोटल कर लीजिए जो बनेगा सिग्मा fx। और फाइनली फॉर्मूला यूज कीजिए, x bar is equal to sigma F x upon N. यहाँ पर गाइस ध्यान देने वाली बात है कि n is equal to sigma f है। जी हाँ, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स या number of, uh, frequency, total frequency कितनी है वही होता है sigma f is equal to n. जब हम इंडिविजुअल सीरीज की बात करते हैं तो यहाँ पर n हमें काउंट करके लेना होता है, लेकिन जब हम डिस्क्रीट सीरीज की बात करते हैं तो डिस्क्रीट सीरीज में यदि हम कैपिटल N लिखते हैं तो इस कैपिटल N का मतलब सिग्मा F से होगा। ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा। तो guys don't get confuse, let's start the numerical question. देखिए, आपको क्वेश्चन गिवन है कि निम्नलिखित समंकों से प्रत्यक्ष रीति से समांतर माध्य की गणना करनी है। तो देखते हैं हमारा जो क्वेश्चन गिवन है वो किस तरह से है। नंबर ऑफ कॉल्स जिसे हम x मान रहे हैं और फ्रिक्वेंसी आपको गिवन है, यानी कॉल कितनी बार आए हैं। तो यहाँ पर जीरो कॉल चौदह बार ऐसा हुआ है कि कोई कॉल नहीं आया है। इक्कीस बार ऐसा हुआ है कि एक एक कॉल आए हैं, या हम कह सकते हैं इक्कीस दिन ऐसा रहा है कि केवल एक ही कॉल आया है। पच्चीस दिन ऐसा हुआ है कि दो कॉल आए हैं, तैंतालीस दिन तीन कॉल्स आए हैं और इक्यावन दिनों में चार कॉल आए हैं। और इस तरह से आपको सारा क्वेश्चन गिवन है। तो देखिए गाइस, देखकर ही पता चल रहा है एक्स वैल्यूज गिवन है और साथ में उनकी फ्रिक्वेंसी गिवन है, यानी पर्टिकुलर एक्स वैल्यू कितनी बार अकर हुई है ये आपको गिवन है। तो यहाँ पर एक डिस्क्रीट सीरीज है। तो डिस्क्रीट सीरीज में कैसे कैलकुलेशन किया जाता है, शुरू होते हैं। देखिए एक्स वैल्यूज आपको गिवन है, एफ वैल्यूज भी आपको गिवन है। तो हमने जैसा कि आपको बताया सबसे पहले एक्स मल्टीप्लाइड बाय एफ कर लीजिए। तो एफ और एक्स को मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए zero multiply by fourteen it is the zero, one multiply by twenty one it is twenty one, two multiply by twenty five it is fifty and guys so on.
इस तरह से हमने सारी एक्स वैल्यूज़ को एफ वैल्यू से मल्टीप्लाई कर लिया है और फाइनली हमें मिला एफ एक्स। अब इस कंप्लीट एफ एक्स का हम टोटल कर लेते हैं, यानी अब हमें कैलकुलेट करना है सिग्मा एफ एक्स और हमने यहाँ सिग्मा एफ एक्स कैलकुलेट किया है 922। तो use the formula guys, sigma F x upon N. Yes, याद आपको करने ही पड़ेंगे सारे फॉर्मूलेज। तो यहाँ पर देखिए सिग्मा एफ एक्स है आपका 922 और एन यहाँ पर कितना है। रिमेंबर गाइज, यहाँ एन से मतलब केवल काउंट करके नहीं लेना है, ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि यदि हमारी डिस्क्रीट सीरीज है या कंटिन्यूअस सीरीज है तो यहाँ एन से मतलब टोटल ऑफ द फ्रिक्वेंसी होगा और यहाँ टोटल ऑफ द फ्रिक्वेंसी है 245। तो यहाँ पर देखिए 245 हमने यहाँ पर नीचे डिनोमिनेटर के रूप में रख दिया। तो यहाँ पर जो एवरेज कॉल्स आए हैं वो है 3.76, यानी प्रतिदिन हम एवरेजली तीन, तीन दशमलव सात छः के कॉल, यानी इसको राउंड ऑफ कर दिया जाए तो हम कहेंगे कि हम प्रतिदिन चार कॉल्स अटेंड करते ही हैं। तो गाइस कुछ इस तरह का फ़ायदा है, हम आगे यदि हम एवरेज को पढ़ते हैं तो इस तरह का फ़ायदा है कि इसके द्वारा हम डिसीज़न ले सकते हैं कि क्या हमें अपने बिजनेस को बढ़ाने की रिक्वायरमेंट है। जनरली कॉल सेंटर पर यदि बात की जाए तो हम एक दिन में चार कॉल अटेंड करते हैं, तो क्या हमें और ह्यूमन रिसोर्स को बढ़ाने की आवश्यकता है। ये सब चीज़ें डिसाइड की जा सकती है कि यदि हम एवरेज के मेथड को यूज़ में ले रहे हैं। सो गाइस चलते हैं आगे। Direct method in continuous series, यदि हम कंटिन्यूअस सीरीज में Direct Method को यूज में लेना चाहते हैं तो सबसे पहले ध्यान दीजिए गाइस, कंटिन्यूअस सीरीज है, क्लासेस बनी हुई होंगी, तो इन क्लासेस का हमें मिड वैल्यू जरूर से कैलकुलेट करना होगा। तो सबसे पहले मिड वैल्यू कैलकुलेट कर लें। मिड वैल्यू का फॉर्मूला मैंने आपको बताया हुआ है, L one plus L two divided by two. L one जो हमारी लोअर लिमिट है, एल टू जो हमारी हायर लिमिट है, और डिवाइडेड बाय टू कर रहे हैं। यहाँ पर सिंपली हम यदि कहें तो हम एवरेज ही ले रहे हैं हमारी जो क्लास गिवन है। तो गाइस सबसे पहले मिड वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए, उसके बाद एक्स और एफ को मल्टीप्लाई कीजिए, एफ एक्स बनाइए, उसके बाद इनका टोटल करके सिग्मा एफ एक्स बनाइए, फाइनली फॉर्मूला यूज में लीजिए और फॉर्मूला वही sigma F x upon N. केवल डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूअस सीरीज में फ़र्क केवल इतना है कि हमें कंटिन्यूअस सीरीज में एक स्टेप और फॉलो करना होगा, वो कि हमने जो क्लासेस बनाई है उन क्लासेस में मिड वैल्यू कैलकुलेट करनी होगी और यही मिड वैल्यू स्मॉल एक्स बनता है। तो गाइस चलते हैं इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन की तरफ।
निम्नलिखित आवृत्ति वितरण से समांतर माध्य ज्ञात कर लीजिए और प्रत्यक्ष और लघु रीति, यानी यहाँ पर डायरेक्ट और शॉर्टकट मेथड दोनों की बात कही है। Don't worry guys, हम केवल Direct Method पर ही बात करेंगे। तो हमारे जो गिवन है वो क्वेश्चन कुछ इस तरह से, पेड़ों की लंबाई दी हुई है और वो से कम यानी लेस देन पर दी हुई है, यानी सात से कम पेड़ों की लंबाई है। छब्बीस पेड़ ऐसे हैं जिनमें पेड़ों की लंबाई सात फीट से कम है। सत्तावन पेड़ ऐसे हैं जहां पर पेड़ों की लंबाई चौदह फीट से कम है। बानवे ट्रीज ऐसे हैं जहां पर लंबाई इक्कीस फीट से कम है, एंड सो ऑन गाइज। तीन सौ साठ पेड़ ऐसे हैं जिनकी लंबाई छप्पन फीट से कम है। तो देखिए से कम वाली सीरीज को किस तरह से सॉल्व किया जाएगा। ऑफ कोर्स यदि लेस देन या मोर देन वाली सीरीज कुछ आपके सामने आती है तो ये कंटिन्यूअस सीरीज ही है। देखिए किस तरह से बनाएंगे। सिंपली आप यहाँ पर एक्स वैल्यूज जो हमारी हाइट ऑफ ट्रीज है वो यहाँ पर ले लीजिए और उसको बनाइए। देखिए ज़ीरो से सात, सात से चौदह, जैसी हमारी यहाँ पर क्लासेस गिवन है उन क्लासेस के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर एक्स वैल्यूज भी क्रिएट कर देना होगा। यानी यहाँ पर हम क्लासेस बना लेंगे ज़ीरो से चौदह, चौदह से ज़ीरो से सात, सात से चौदह, चौदह से इक्कीस, इक्कीस से अट्ठाईस, अट्ठाईस से पैंतीस और सो ऑन। Now guys अब आपका काम है मिड वैल्यू लेने का। तो आपने यहाँ पर मिड वैल्यूज भी निकाल ली। Mid value simply the average of the both limits, यानी ज़ीरो और सात का एवरेज निकाल लिया, सात और चौदह का एवरेज निकाल लिया, चौदह और इक्कीस का एवरेज निकाल लिया, यानी चौदह प्लस इक्कीस डिवाइडेड बाय टू, ये बनेगा सत्रह पॉइंट पाँच। तो गाइस इस तरह से मिड वैल्यूज निकाल लिए। नाउ सबसे इम्पॉर्टेंट और टिपिकल काम थोड़ा सा अब शुरू होता है, वो है फ्रिक्वेंसी कैलकुलेट करना। गाइस देखिए यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगी कि यहाँ जो फ्रिक्वेंसी आपको गिवन है ये फ्रिक्वेंसी से कम वाली है। से कम वाली फ्रिक्वेंसी से हमें तो क्लासेस बना ली है, तो क्लासेस बना ली है तो क्लासेस के अकॉर्डिंग ही हमें फ्रिक्वेंसी सेट बैठानी होगी। तो देखिए यदि हम यहाँ पर बात करें नंबर ऑफ ट्रीज की, तो किस तरह से हमारी फ्रिक्वेंसी कैलकुलेट होगी। सबसे पहले 26 माइनस ज़ीरो, क्योंकि हमारे पास 26 से पहले कोई फ्रिक्वेंसी है ही नहीं, तो 26 माइनस ज़ीरो हो गया 26। फाइनली 57 माइनस 26, यानी एट प्रेजेंट से लेकर करंट से प्रीवियस को माइनस कर रहे हैं हम, 57 माइनस 26 31। इसी तरह से 92 माइनस 57, ये हमारा 35। ये हमारी फ्रिक्वेंसी निकल जाएगी पर्टिकुलर उस क्लास के लिए, यानी सात से चौदह फीट में, सात से चौदह फीट में कुल इकतीस पौधे आ रहे हैं जो हमने कैलकुलेशन किया है। उसी तरह से यदि हम देखें पैंतीस से बयालीस फीट के आ, क्लास में हमारे पास जो पौधे आ रहे हैं वो है इकहत्तर पौधे। तो इस तरह से कैलकुलेशन आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। यदि से कम वाली है आ, तो यहाँ पर हम करंट माइनस प्रीवियस फ्रिक्वेंसी को माइनस करते हुए अपनी फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि हमने क्लासेस के तौर पर हमने एक्स जो क्रिएट किया है उसके अनुसार होगी।
तो गाइस अब हमारे पास x values भी हैं जो कि है हमारी मिड वैल्यू और साथ में हमारे पास फ्रीक्वेंसी भी है जो कि हमने अभी कैलकुलेट की है। तो गाइस इस x और f value से अब आपको काम होगा। ध्यान दीजिएगा गाइस, यदि आपने x और f continuous series में यही सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है, यदि आपने x और f सही ढंग से कैलकुलेट कर लिया है तो आगे कैलकुलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन यदि यहीं पर इनिशियल लेवल पर ही आपने मिस्टेक कर दी है गाइस, तो आप यहाँ पर आगे क्वेश्चन को कितना भी अच्छे तरह से सॉल्व करें, आपको फॉर्मूला अच्छे से याद है, आपको स्टेप्स अच्छे से याद हैं, लेकिन फिर भी आपका क्वेश्चन, आपका आंसर जो होगा वो गलत ही आने वाला है। सो गाइस इन दोनों स्टेप्स पर आप स्पेशली ध्यान दें। तो हमने एफ एक्स कैलकुलेट किया, वही एफ और एक्स को आपस में मल्टीप्लाई कर लिया, एफ एक्स का हमने टोटल कर लिया क्योंकि ये हमें रिक्वायर्ड है सिग्मा एफ एक्स, वो है दस हज़ार आठ सौ उनतीस। साथ में हमें अब केवल जो, क्योंकि हम Direct Method से ही काम कर रहे हैं तो फिलहाल शॉर्टकट मेथड को मैं आपको नहीं समझाऊंगी, केवल Direct Method पर बात करते हैं। और Direct Method के लिए हमारे पास सफिशिएंट फिगर्स मिल चुके हैं। हमारे पास है sigma F X upon N का फॉर्मूला, जैसा कि मैंने आपको बताया भी है, इसमें वैल्यू पुट कर लीजिए दस हज़ार आठ सौ उनतीस, ये हमारा सिग्मा एफ एक्स हुआ है, और साथ ही में डिवाइडेड बाय एन यानी सिग्मा एफ, जो हमारा सिग्मा एफ कैलकुलेट हुआ है वो है हमारा 360। तो हम यहाँ पर 360 को डिनोमिनेटर में रखते हैं और फाइनली जो हमें आंसर मिल रहा है वो है 30.08, यानी यहाँ पर जनरली 30 फीट के पौधे हैं, यानी इस बागवान में, इस नर्सरी में 30 फीट के पौधे यहाँ पर एवरेजली मिलते हैं। तो गाइज इस तरह से हम यहाँ पर कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो चलते हैं आगे। किसी भी तरह की प्रॉब्लम होने के लिए गाइज आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं, और साथ ही हमने अब अपना फेसबुक अकाउंट भी क्रिएट किया है, तो इस फेसबुक अकाउंट पर भी आप अपनी प्रॉब्लम देख सकते हैं या हमारे वीडियोस को देख सकते हैं। सो गाइज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए हमारे वीडियोस को। Finally guys thank you, thank you so much.